नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपकी Apni Pathshala पर। मैं हूं ankit avasthi। आप हैं मेरे साथ में एक ऐसे विषय पर चर्चा करने के लिए जो आपके लिए बेहद जरूरी है और आपके परिवारजनों के लिए उससे भी ज्यादा जरूरी है। संभवतया आप अभी बहुत ही कम उम्र में होंगे, इनिशियल एजेस में होंगे, इसलिए आपसे गुजारिश है कि कृपया करके इस सेशन को अपने परिवारजनों को या जिनकी भी आप कद्र करते हैं, परवाह करते हैं, उन्हें जरूर भेजें। सेशन क्या है? हाल ही में स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा सभी डॉक्टर्स से, प्रैक्टिशनर्स से या फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में काम कर रहे लोगों से कहा गया है कि वो एंटी माइक्रोबियल डिजीज को बढ़ावा ना दें, या फिर ये कहिए कि वो एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स को ना बेचने दें। अब ये क्या होती है, आज के सेशन में इस प्रकार की चर्चा करेंगे। ना बेचने दे के पीछे तथ्य ये है कि आप खुद से पहले संतुष्ट हो जाएं तो प्रेस्क्रिप्शन पर लिख कर दें कि हम क्यों दवाइयां दे रहे हैं। जबरदस्ती कि हाँ भाई इस चीज के लिए ये दवाई दे देनी चाहिए, आपकी संतुष्टि के लिए, पैसे के मुनाफे के लिए किसी व्यक्ति के शरीर का नुकसान ना होने दें। अब ये थोड़ा सा समझने के लिए हमें सेशन को आगे बढ़ाना पड़ेगा और उसमें से एंटी माइक्रोबियल्स जो दवाएं हैं उनमें से हमने एक शब्द कॉपी किया है, that is antibiotics, जो वाइडली यूज किया जाने वाला शब्द है। संभवतया आप में से भी बहुत से लोगों ने कई तरह के antibiotics लिए होंगे और उन antibiotics में सबसे कॉमन है एजिथ्रोमाइसिन, संभवतया आपने कभी ना कभी लिया होगा। तो आज का सेशन इस बात पर है कि जो दवाएं सरकार के द्वारा बताई हुई प्रेस्क्रिप्शन के तहत ली जाने वाली दवाएं हैं, डॉक्टर जिनको कारण सहित बताता है कि इसलिए ये दवाइयां दी जा रही हैं, उसी कैटेगरी में ही ये दवाइयां डाली जाएं, इन्हें जबरन खुलेआम ना बिकने दिया जाए। ऐसा क्यों कहा गया है, सेशन को विस्तार से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले चर्चा चलिए एंटीबायोटिक पे ही कर लेते हैं, क्योंकि चर्चा एंटीबायोटिक से ही शुरू हुई है। तो एंटीबायोटिक होते क्या हैं? एंटीबायोटिक हैं बैक्टीरिया के दुश्मन, यानी एंटी टू बैक्टीरिया, इसीलिए नाम पड़ गया एंटी बैक्टीरिया यानी एंटीबायोटिक। अब ये करते क्या हैं? एंटी बैक्टीरिया या फिर एंटीबायोटिक ये बैक्टीरिया को मारने का काम करते हैं और साथ ही साथ क्या करते हैं, बैक्टीरिया अपनी खेप और ना बढ़ाए, यानी कि एक तरह से ये समझिए कि स्प्रेड ऑफ बैक्टीरिया ज्यादा ना हो, उसके अंदर रिप्रोडक्शन ना हो, इन चीजों को यह रोकने का कार्य करता है। इंटरेस्टिंग बात समझने की आवश्यकता है कि एंटीबायोटिक बैक्टीरिया के रिप्रोडक्शन को रोकता है, वायरस को या फिर किसी अन्य प्रकार के फंजाई को या किसी और प्रकार के पैरासाइट को आपके शरीर पर प्रभाव करने से नहीं रोकता है। लेकिन आप और हम इस बात से सोचते हैं कि हमें तो हर बीमारी केवल बैक्टीरिया के कारण ही हुई है, और ऐसा मानते हुए जुकाम, खांसी, गले के अंदर बुखार, गले के अंदर दर्द या फिर किसी भी प्रकार की बॉडी पेन, हम हर चीज का जिम्मेदार बैक्टीरिया को मानते हुए दुकान से जाकर के एंटीबायोटिक ले आते हैं। संभवतया आप में से बहुत से लोगों ने एजिथ्रोमाइसिन जब जब गला खराब हुआ, जब जब जुकाम हुई, खुद से जाकर खुद के खुद डॉक्टर बन के दुकान से मांग ली और दुकान वाले ने आपके कहने पर कि ठीक है मेरा भी व्यापार चल रहा है, इनका इलाज चल रहा है, हो जाने दो, तो वो डॉक्टर साहब बनते हुए दुकान वालों ने ही आपको अपनी तरफ से एंटीबायोटिक पकड़ा दी।
एजिथ्रोमाइसिन या फिर और भी तमाम प्रकार की जो antibiotics हैं जिसमें लेवोसिफ मतलब लेवोफ्लेक्सिन आदि, लेविक्विन जो आदि एंटीबायोटिक है वो आप लोगों को पकड़ा दी जाती हैं। यहां पर ध्यान से देने की बात यह है कि आप में से किसी ना किसी ने कभी एमोक्सिलिन, एजिथ्रोमाइसिन, सिफ्लेक्सिन आदि प्रकार की एंटीबायोटिक अपने जीवन काल में नहीं ली, मतलब ली होंगी, और अगर आपने नहीं ली है तो इसका मतलब आप सुरक्षित हैं। किस चीज से सुरक्षित हैं? आगे आने वाली जानकारी से। क्या जानकारी है? आगे आने वाली जानकारी यह है कि हमारे देश में केवल एंटीबायोटिक ही नहीं, अब एंटीवायरल ड्रग्स भी चलती हैं, अब एंटी फंगल ड्रग्स भी चलती हैं, या फिर यह समझिए कि जिसका कारण है उसके खिलाफ एंटी में दवाएं भी हैं। इंटरेस्टिंग फैक्ट जानकर आप आश्चर्य करेंगे कि कोरोना काल में जिस प्रकार से खांसी, जुकाम, बुखार हो रहा था, सांस घुट रही थी, उस समय लोगों ने भर भर के एजिथ्रोमाइसिन अपने लिए खाई, या कहिए कि antibiotics खाए, जबकि कोरोना वायरस जनित बीमारी थी। अब आप विचार कीजिए कि जनित है बीमारी वायरस से, आप बैक्टीरिया की दवाई खा ले रहे हैं। बैक्टीरिया की दवाई खाने से आपका शरीर उसके अगेंस्ट अपने अंदर इम्यूनिटी पैदा कर ले रहा है, रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित कर ले रहा है दवा के नाम पर। पहले ऐसे समझते हैं दवा का कार्य है क्या। दवा का कार्य है, जैसे आपने दवा ली, मान लीजिए आपने एंटीबायोटिक खाया, एंटीबायोटिक आपके शरीर के अंदर रक्त के माध्यम से लिवर तक पहुंचा, लिवर ने जाकर के उस एंटीबायोटिक को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ा तोड़ा, रक्त में घुलित अवस्था में उसे रक्त के माध्यम से जो जो इन्फेक्टेड एरिया है वहां पर भेजा और दवा ने काम किया और वहां बैक्टीरिया को मारा। लेकिन अब बैक्टीरिया है ही नहीं, तो जो एंटीबायोटिक के रूप में आपने दवा ली है वो लिवर तक तो पहुंची, लेकिन कुछ तो था ही नहीं। ऐसी स्थिति में वो दवा आपके शरीर में जबरन घूम रही है। रक्त के अंदर जब जबरन घूम रही है, सेल्स को दिखता है कि ये क्या आ गया नया फॉरेन एलिमेंट, तो वो उनके खिलाफ अपने आप को तैयार कर लेते हैं, क्या पता ये आकर के हमें बीमार करेगा। इस तरह की जो चीजें आएंगी उन्हें हमें खात्मा करना है। यानी कि हमारे इन फॉरेन एलिमेंट्स के खिलाफ हमारी बॉडी खुद से ही अपने अंदर इम्यूनिटी क्रिएट कर लेती है। नुकसान क्या होता है? नुकसान होता है कि हमारा शरीर एक नई बीमारी की गिरफ्त में चला जाता है, और उस नई बीमारी का नाम क्या है? एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस, जिसे शॉर्ट फॉर्म में AMR कहा जाता है। तो ये जो AMR नामक हमारे शरीर में बनने वाली बीमारी है, ये दुनिया के अंदर टॉप टेन उन बीमारियों में शामिल है जिनसे सबसे ज्यादा लोगों की मौतें हो रही हैं। संख्या पद लाखों में है, हर साल मरने वालों की संख्या लाखों में है, क्योंकि जब आप वाकई में बीमार पड़ते हैं तब आपका शरीर इन दवाओं के खिलाफ या इन दवाओं से सही नहीं हो पाता है। अब आप आसान तरीके से ऐसे समझिए, विचार कीजिए कि आपने अपने शरीर में कोई एंटीबायोटिक कंज्यूम किया था, एंटीबायोटिक कंज्यूम किया, अब चूंकि आपने तो वायरस से जनित बीमारी पर एंटीबायोटिक खा लिया, शरीर ने उस एंटीबायोटिक के खिलाफ अपने शरीर के अंदर इम्यूनल सिस्टम डेवलप कर लिया कि इससे अब नहीं डरना है। अब इससे नहीं डरना है तो अब क्या हुआ, अब रियल में शेर आ गया। जैसे बचपन में नहीं सुना था आपने कि साहब शेर आया, शेर आया, शेर पहले तो लोगों को डराया गया कि शेर आया शेर आया, लेकिन एक दिन वास्तविकता में शेर आ गया, जिस दिन लोगों को यह विश्वास हो गया था कि ये तो केवल डराता है।
ऐसे ही हमारे शरीर के साथ हुआ, हमने हर बार एंटीबायोटिक खाली, बीमार हम वायरस से हो रहे थे, हमारा शरीर तैयार हो गया एंटी बैक्टीरिया देख करके कि यार ये बैक्टीरिया के लिए दवाई देते हैं, अपने शरीर में बैक्टीरिया है नहीं, हमारा शरीर उस एंटीबायोटिक दवा के खिलाफ भी अपनी इम्यूनिटी बना के बैठ गया। एक दिन सही में बैक्टीरिया आ गया हमें बीमार करने के लिए, निमोनिया आ गया या टीबी आ गया, कोई हमारे शरीर के अंदर बैक्टीरिया आ गया। अब वो बैक्टीरिया आराम से हमारे शरीर को नुकसान पहुंचा रहा है। हम इलाज के नाम पर दवा खाने की कोशिशें कर रहे हैं कि अब तो बैक्टीरिया जनित बीमारी है, चलो बैक्टीरिया को मारने के लिए एंटीबायोटिक खा लेते हैं। लेकिन जैसे ही हम एंटीबैक्टीरिया खाते हैं या एंटीबायोटिक खाते हैं, हमारा शरीर उसे पहचानता ही नहीं है, इवन उस एंटीबायोटिक के खिलाफ काम करने लगता है और ये मानता है बैक्टीरिया तो मेरा है और ये जो एंटीबायोटिक आया है ये मेरा दुश्मन है, तो चलो एंटीबायोटिक को मारते हैं। तो हमारे शरीर के अंदर ये जो इम्यूनिटी है ये एंटी माइक्रोबियल्स के खिलाफ पैदा हो गई और ये जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस हमारे शरीर में पैदा हुआ, इसने हमें हमारे शरीर के लिए बहुत कमजोर कर दिया। और नुकसान क्या हुआ, अब वो बैक्टीरिया हमारे शरीर को किसी भी प्रकार से नुकसान पहुंचाने के लिए तैयार है। तो अब आप विचार कीजिए, एक तो बैक्टीरिया और ऊपर से हमारे शरीर के अंदर एंटीबायोटिक के खिलाफ बनी हुई रेजिस्टेंस, ये दो चीजें एक साथ मिलें तो दोनों के मिलने से अब हमारा शरीर बैक्टीरिया नहीं, सुपर बैक्टीरिया, जिसे आप सुपर बग कह सकते हैं, उसका शिकार हो चुका है। और सुपर बग से शिकार हुआ हमारा एंटी बैक्टीरिया या एंटी बग, अब आप विचार कीजिए कि कितना बुरी तरह से पीड़ित या प्रताड़ित होगा। उम्मीद है अब आपको यह बात समझ में आ गई होगी। इसे अब दूसरे तरीके से और बढ़ाते हैं। यही हाल हमारे शरीर में वायरस जनित बीमारियों का है। आपको फीवर हुआ, किसी ने कहा यार इस समय वायरस फैल रहा है, किसी ने कहा, क्योंकि हमें क्या लगता है कि डॉक्टर की 100, 200, 500, हजार रुपए जो फीस है ये बहुत ज्यादा फीस होती है, हमें क्या मतलब है, आजकल तो इतने सारी डॉक्टर को भी दवा ही तो देनी है, गली गली में मेडिकल स्टोर खुले हुए हैं, मेडिकल स्टोर पर जाएंगे 20-25 रुपए में दो दवाइयां दे देगा या तीन डोज दे देगा, हम तो उसी से सही हो जाएंगे। आप दवा की दुकान पर पहुंचते हैं, भैया सुनिए यार पेट में दर्द हो रहा है, बोले भैया हो सकता है सीजन खराब चल रहा है। अब वो जो दुकानदार बैठा है जिसने फार्मास्यूटिकल की पढ़ाई करी भी है कि नहीं पकड़ी है पता नहीं, वो डॉक्टर तो नहीं है, दुकान पर बैठा है। अब वो जो डॉक्टर नहीं है वो आपके कहने पर आपको दवा पकड़ा रहा है अपने अनुभवों के आधार पर, क्योंकि उसे अनुभव क्या है कि उस दुकान पर डॉक्टर्स के जो प्रेस्क्रिप्शंस आते हैं उन्हें पढ़ पढ़ के आधा डॉक्टर वो भी बन गया है। उसे लगता है कि डॉक्टर इस सीजन में यही दवाइयां लिख रहे हैं, यही दवाई मुझे इनको देनी चाहिए, ये सही हो जाएंगे। आपने वो दवाई खाई, अब दवाई आपको हो सकता है भाई सबका शरीर अलग है, सबकी कंडीशंस अलग है, कंडीशनिंग अलग है, ऐसी स्थिति में अब वो दवा जो आपको उस दुकान वाले ने दी है क्या पता कि वो सही दवा है या नहीं है, लेकिन सही लग गया तो निशाना है, अदरवाइज तो वाह वाह होनी ही है। अब क्या है साहब, ऐसी स्थिति में आपने वायरस समझ करके दवा ले ली। अब हो सकता है इस बार आप फंजाई के कारण बीमार हुए थे, या हो सकता है कोई और बीमारी थी आपके शरीर के अंदर, कोई और पैरासाइट था जिससे आप बीमार हुए, आप एंटीवायरल ड्रग खा के बैठ गए कि साहब मैं तो इस सीजन में यही सब चल रहा है, इसी से खा करके सही हो सकता हूं। आप दवा खा लिए, अगेन अब उस एंटीवायरल ड्रग के खिलाफ भी हमारे शरीर ने इम्यूनिटी पैदा कर ली, और पैदा क्या कर ली कि बेटा अगले से दिन, यानी कि अब ये बीमारी इसी से, अब हमारा शरीर क्या देख रहा है कि यार ये दवाई क्यों खाई है इसने, तो कुछ है ही नहीं इस बीमारी के लिए, तो इसका मतलब असली फॉरेन एलिमेंट हमारे शरीर में यही वाला प्रोडक्ट है, तो कोई बात नहीं, इसी के खिलाफ इम्यूनिटी बनाएंगे। अब वो एंटीवायरल ड्रग के खिलाफ इम्यूनिटी बना लिया। आपको आश्चर्य होना चाहिए कि जितनी भी एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स हैं, जितनी भी हम लोग दवाइयां खा रहे हैं, ये ड्रग्स अंदर चल के ड्रग रेजिस्टेंस पैदा कर रही हैं। जब हम वाकई में बीमार होते हैं तब जब हमें ट्रीटमेंट दिया जाता है, वो ट्रीटमेंट हमारे शरीर को लगता ही नहीं है। आप अपने परिवार में अपने घर बड़ों से, माताजी से, बाबा दादी से पूछिएगा, वो आपको अपने अनुभव बताएंगे और वो कहेंगे कि मेरे इस दवा से असर नहीं होता। मैं अपने परिवार के अनुभव आपसे साझा कर रहा हूं। मेरी माताजी को एंटीबायोटिक का छोड़िए, दवाओं का असर नहीं होता है और उनके स्वेलिंग होने लगती है, बिकॉज अब शरीर में रिएक्शंस आने लगे हैं। जो भी चीज वो खाती हैं तुरंत उसके रिएक्शंस आने लगे हैं। दैट मीन्स ये बीमारी अब अपने आप में एक बीमारी है। आप दवा खा रहे हैं, दवा को शरीर समझ रहा है कि ये तो दुश्मन है हमारा, और शरीर दुश्मन समझ रहा है और ऐसी स्थिति में उसके खिलाफ लड़ाई लड़ रहा है। तो बीमारी से तो आप ग्रसित हो ही, अब दवा के खिलाफ भी शरीर लड़ रहा है, एक्स्ट्रा परेशानियां हो जा रही हैं, इचिंग हो जा रही है, रेड हो जा रहा है शरीर, आपके शरीर में स्वेलिंग आ जा रही है। ऐसी स्थिति बड़ी विकट है और ऐसी स्थिति में भारत में आए दिन हजारों लाखों की संख्या के अंदर पेशेंट्स बढ़ रहे हैं और ऐसी स्थिति में मरने वालों की संख्या भी साल भर में लाखों में पहुंच रही है। इसलिए जिनकी आप परवाह करते हैं उनके लिए सरकार का ये जो नोटिफिकेशन है इसे जरूर माने। अब आप कहेंगे <coughs> शुरुआत कब से हुई थी? साथियों, 1928 में सबसे पहली एंटीबायोटिक दवा आई थी पेनिसिलिन। जब पेनिसिलिन आई थी तो लोगों ने सोचा कि बहुत बढ़िया चीज आ गई यार, एंटीबायोटिक बन गया। और ऐसे करते करते दुनिया भर में इसकी दमादम खोज होने लग गई और भारत तो इसका एकदम बड़ा हब बनकर के निकल के आया। भारत के अंदर बड़ी सारी कंपनियां, जॉनसन एंड जॉनसन, सिप्ला, ये जितनी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, इन सबने भर भर के एंटीबायोटिक बनाया क्योंकि लोगों के जबान पर अब एंटीबायोटिक चढ़ चुका था। Health Ministry ने डॉक्टर से इसीलिए कहा है कि कृपया करके अब अगर आप एंटीबायोटिक लिखते हैं तो उसका कारण भी प्रेस्क्रिप्शन पर बताएं कि मैंने क्यों लिखा है, जस्टिफाई करिए प्रेस्क्रिप्शन पर कि आपने उसको क्यों लिखा है। डॉक्टर्स को कहा गया है कि आप इस प्रकार की अनएथिकल मतलब प्रैक्टिस नहीं करेंगे। अब आपके दिमाग में एक प्रश्न आएगा, ये अनएथिकल प्रैक्टिस कैसे हो सकती है? आप ऐसे समझिए, आपको एंटीबैक्टीरिया दे दिया गया या एंटी माइक्रोबियल कोई भी चीज दे दी गई, तो पहले तो सबसे बड़ी बात क्या है, महंगे दामों पर आती हैं ये एंटी antibiotics, महंगे दामों पर आती हैं तो डॉक्टर को लिखने के नाम पर जो भी कंपनी पैसे देती हैं, बहुत बार ऐसा होता है कि डॉक्टर्स को बड़ी बड़ी कंपनी, दवा निर्माता कंपनियों के द्वारा बहुत सारी गिफ्ट दी जाती हैं। बड़े बड़े शहरों के हॉस्पिटल्स को आप जानेंगे तो पता चलेगा, वहां के डॉक्टर्स को गाड़ियां, बंगले, फॉरेन ट्रिप्स, इस तरह की चीजें बहुत ज्यादा माल प्रैक्टिशनर्स में शामिल थी, दी जाती थी। और आज भी कई जगह ऐसे होता है, जिन डॉक्टर्स की प्रैक्टिसेस बहुत अच्छी हैं उन्हें विदेश का ट्रिप और ये सब कंपनीज स्पॉन्सर्ड करती हैं कि सर आप तो जाइए, बस बढ़िया आपने दवाई हमारे नाम की लिख दी। तो अब दवा जब आपने उनके नाम की लिख दी तो इसका मतलब ये निकला कि उस दवा को बेच करके डॉक्टर साहब बढ़िया पैसा कमाएंगे। अब डॉक्टर साहब ने उससे जो पैसा कमाया है उससे क्या मरीज को नुकसान नहीं हुआ क्या? उस समय का नहीं नुकसान हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि मरीज को तो सही होना ही था, सीजनल बीमारी थी, उसका तो दवा उन्होंने लिखा ही था, साथ में दो चार एंटीबायोटिक और टिका दी, थोड़ा बिल भी बढ़िया हो गया और चूना लगे ना फिटकरी, शरीर में ही तो गया है, उसका शरीर लड़ता रहेगा, उससे और कोई तत्काल साइड इफेक्ट आ नहीं रहा है, क्योंकि ये तो लॉन्ग टर्म में नुकसान देने वाली चीज है। तो लॉन्ग टर्म में नुकसान देने वाली है तो डॉक्टर्स भी सोचते हैं, हर डॉक्टर नहीं सोचता है भाई, ये बात भी समझ लीजिएगा, हम डॉक्टर्स की बहुत कद्र करते हैं और रेस्पेक्ट भी करते हैं। हर डॉक्टर ऐसा नहीं होता है, क्योंकि जिन्होंने ये लेटर जारी करवाए हैं वो लोग भी डॉक्टर ही हैं, है ना। तो वो जो इनके खिलाफ शब्द उठाते हैं, जिन्होंने ये बीमारियां खोजी हैं, वो लोग भी डॉक्टर्स ही हैं। हर डॉक्टर एक जैसा नहीं होता है, तो आप ये मत समझिएगा सारे डॉक्टर चोर होते हैं, सारे डॉक्टर ऐसा करते हैं। कुछ की वजह से, एक गंदी मछली तालाब गंदा कर सकती है ना, तो कुछ लोगों की वजह से ऐसा होता है, ठीक है। अच्छा, इस बारे में और भी विस्तार से चर्चा है, लेकिन एक बीच में रिमाइंडर है, और रिमाइंडर ये है कि आज रात तक ही आप मेरे जीएस फाउंडेशन बैच में एडमिशंस ले सकते हैं। इतिहास, जो अर्थशास्त्र, भूगोल, राज्य व्यवस्था है, वन ट्रिपल नाइन में एडमिशंस क्लोज नहीं होने वाले हैं। एडमिशंस फिर थ्री थाउजेंड में हुआ करेंगे, जब आपकी मर्जी पड़े आप उसमें एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। आज रात मध्यरात्रि तक ये वन ट्रिपल नाइन में उपलब्ध हैं, आप जाकर रुद्र जीएस फाउंडेशन बैच में एडमिशन लें। फिलहाल यहाँ हिस्ट्री चल रही है, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी भी आपको इसी बैच में उपलब्ध हो जाएगी। और अगर आप हमारी क्लास में पढ़ाए जाने वाले नोट्स, जिन्हें हम क्लास में पढ़ाते हैं, वो बंडल्स भी आपको घर पर मिल सकते हैं, आप उसे भी ऑर्डर कर सकते हैं, वो भी वन ट्रिपल नाइन में आपके लिए उपलब्ध है, आप उसे भी ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब आपके सामने एक मैं न्यूज दिखाता हूं कि India is one of the world leading producer of antibiotic. ये जानना होगा, रिसर्च का विषय है कि इंडिया में एंटीबायोटिक बहुत ज्यादा बनते हैं। आप कितने एंटीबायोटिक बनते हैं इसका अंदाजा इससे लगा सकते हैं कि भारत के अंदर एंटीबायोटिक का जो मार्केट है वो लगभग 16 बिलियन डॉलर का है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि अमेरिका भी पीछे नहीं है, वो हमसे एंटीबायोटिक मंगाता है। इंडिया का 1996 से 97 के बीच में जो एंटीबायोटिक मार्केट है वो दो सौ अड़सठ मिलियन डॉलर से बढ़कर अब 2018-19 में 2.4 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट मार्केट हो चुका है। हम लोग इतनी बड़ी संख्या में अब एंटीबायोटिक बना के दुनिया को बेचने लगे हुए हैं। अठहत्तर प्रकार के सिंगल एंटीबायोटिक बनाते हैं, 112 प्रकार के कॉम्बिनेशंस वगैरह वगैरह प्रकार की चीजें हैं, ठीक है ना। यानी एंटीबायोटिक का मार्केट दुनिया के अंदर बहुत बड़ा मार्केट बन चुका है। यही कारण है कि director general of health services के द्वारा फार्मासिस्ट एसोसिएशंस को एक लेटर लिखा गया है कि आप कृपया करके बिना डॉक्टर्स की प्रेस्क्रिप्शन के एंटीबायोटिक्स को ना दें। ऐसा करना एंटीबायोटिक दवाओं का बढ़ावा बढ़ावा होने से रोकेगा डीजीएचएस ने अपने लेक्चर्स में डॉक्टर से भी अपील की है कि वे एंटी माइक्रोबियल दवाओं को ज्यादा बढ़ावा ना दें, आदेशों को प्रभावी रूप से सुनिश्चित करें, antiseptic, antibiotic, antiviral, antifungal, antiparasitic दवाएं ना लिखें और लिखें तो उनके बारे में प्रॉपर जानकारी दें कि आपने ऐसा क्यों लिखा है। यह पूरा पत्र है और यह पत्र इस प्रकार से ब्रीफिंग में दिया गया है कि एंटीबायोटिक प्रतिरोध की परवाह क्यों करनी चाहिए। मतलब असली परेशानी यह है कि इनसे जो शरीर में बीमारियां पैदा हो रही हैं वो बहुत बड़ी हैं, यानी एक प्रकार से हमारा शरीर जो एंटी माइक्रोबियल क्षमता विकसित कर रहा है वो बहुत नुकसानदायक है। आप इससे अंदाजा लगाइए, हमारे देश के लगभग 40% पेशेंट्स ने अपने जीवन काल में कभी ना कभी एंटीबायोटिक जरूर खाया है। एक आंकड़ा जो आपको चौंका सकता है, देखिएगा, भारत में रोजाना 5.7 अरब डोजेज antibiotics की 2019 में ली गई हैं। अंदाजा देखिए, नंबर देखिए, आप देख करके हैरान होंगे, इतनी बड़ी संख्या में antibiotics हमारे देश में खाई जाती हैं। और ये नंबर तो चौंका देगा कि हमारे देश में एजिथ्रोमाइसिन प्रतिदिन 38.4 करोड़ डोजेज antibiotics के हमारे देश में खाई जा रही हैं। 2019 से लगभग 13 लाख मौतें हुई हैं। किस वजह से मौतें हुई हैं? तो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस से हुई हैं। जो भर भर के दवाइयां खाई हमने, हमारा शरीर उनके खिलाफ इम्यूनिटी बना लिया और जब हम रियल में बीमार हुए तो हमें कोई भी एंटीबायोटिक दोबारा काम किया ही नहीं। ऐसी स्थिति में मात्र 2019 में लगभग 13 लाख मौतें हुई हैं। 50 लाख मौतें केवल ड्रग रेजिस्टेंस इन्फेक्शन से हुई हैं, क्योंकि हमारा शरीर उनके खिलाफ एक्शन लेने की तैयारी में ही नहीं था। एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस कई परीक्षाओं में पूछा जाने वाला प्रश्न भी अब बन चुका है। इसीलिए डीसीजीआई ने अपनी तरफ से कहा है कि antibiotics को विदाउट प्रेस्क्रिप्शन ना बेचें। कोविड काल में भारत के अंदर इसका मिसयूज बहुत बढ़ा था। भारत के अंदर कोविड की पहली वेव के अंदर बड़ी संख्या में लोगों ने एंटीबायोटिक का उपयोग किया था। वास्तविकता में वो वायरस जनित बीमारी थी और लोग बैक्टीरिया को मारने की दवाइयां खा रहे थे, क्योंकि अपने ही डॉक्टर लोग खुद से बने हुए थे। ऐसी स्थिति में भारत सरकार द्वारा बार-बार लोगों को यह कहा गया है कि वह एंटीबायोटिक दवाइयों को बिना प्रेस्क्रिप्शन के ना खरीदें और ना ही लोग बेचें, क्योंकि एंटीबायोटिक एच और एच वन जैसी कैटेगरी की दवाएं हैं जिन्हें बिना प्रेस्क्रिप्शन के आप नहीं खरीद सकते। फार्मासिस्ट लोग उन्हें बेरोटोक बेच रहे हैं। ऐसी स्थिति में सरकार ने सबसे कहा है कि अगर आपने इसकी पार, मतलब पालना नहीं की तो कार्रवाई हो सकती है। इसी के तहत सरकारों के द्वारा समय-समय पर फार्मासिस्ट पर कार्रवाई भी की जाती है, लेकिन वही बात है, आप लोग जब खुद से खुद के लिए चिंतित नहीं है तो फार्मासिस्ट को भी क्या चिंता लेनी। आप केवल इस बात से समझ जाइए कि एक बीमारी की दवा आया करती थी जो कि अपने ओवर यूज के कारण बहुत बड़ी परेशानी क्रिएट कर दी थी, यानी कि उस दवा को बंद करना पड़ा था। साथियों, निमोनिया के लिए कार्बेनिपेरम करके दवा आया करती थी, उसे इसलिए रोका गया क्योंकि वो दवा काम करना शरीर में बंद कर दी थी और दवाओं के लिए बैक्टीरिया अपने आप में सुपर बग बन गया था, यानी कि बैक्टीरिया पर कोई एक्शन ही नहीं हो रहा था, कोई भी बीमारी उनको खत्म नहीं कर पा रही थी, क्योंकि अब उनके लिए जो एंटीबायोटिक बना था बैक्टीरिया के लिए तो वो स्वर्ग हो गया, क्योंकि शरीर इसको मार रहा था, इसे नहीं, इसलिए ये बैक्टीरिया सुपर बैक्टीरिया या सुपर बग बनकर निकला था। आप इससे अंदाजा लगाइए कि अगर अगर कोई व्यक्ति एंटीबैक्टीरियल बीमारी से ग्रसित है, मतलब एएमआर से ग्रसित है, एंटी माइक्रोबियल ड्रग से, मतलब उसका शरीर दवाओं का असर करना बंद कर चुका है, तो ऐसी स्थिति में अगर वो गंभीर रूप से पीड़ित कभी होता है तो लगभग 40% लोग ऐसी बीमारी वाले आईसीयू में पहुंचते ही 14 दिन के भीतर मर जाते हैं। अंदाजा लगाइए इस आंकड़े से कि अगर कोई भगवान ना करे कि आपकी इस तरह की गलत प्रैक्टिस आपको कभी और किसी गंभीर बीमारी से पीड़ित कर दी तो दवाएं आपके शरीर पर असर नहीं करेंगी और ऐसी स्थिति आपके लिए बहुत घातक होगी, आप और आपके परिवारजनों के लिए घातक होगी। इसलिए आप इस सेशन को एज एन अवेयरनेस अपने परिवारजनों से साझा करें, जिनके लिए आप अच्छा सोचते हैं उनसे इसे साझा करें कि आप अपनी प्रैक्टिसेस में अगर आप बीमार हैं तो खुद के शरीर पर अगर जीवन काल में आपको साल भर में 2000 3000 रुपए अगर साल भर में डॉक्टर के पास फीस देने के नाम पर खर्च करने भी पड़ जाए तो उससे नहीं घबराना चाहिए। मान लीजिए 500 रुपए डॉक्टर लेता है, आप सा, सा, साल भर में 5 बार बीमार पड़े, 10 बार बीमार पड़े, आप 5000 खुद पर खर्च करके कम से कम इस प्रकार की घातक बीमारियों से बच सकते हैं। जब वाकई में आपको ऐसी परेशानियां, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस जैसी परेशानियां घेर लें तो उसका बचाव बहुत मुश्किल हो जाता है। आप सोचिए एंटीबायोटिक के नुकसान में अगर आप देखें तो गुड बैक्टीरिया आपके शरीर के अंदर ये खत्म कर देता है, क्योंकि जबरन आपने ले लिया तो एंटीबायोटिक जाकर के बैक्टीरिया को वैसे ही मारने लगता है। कई शरीर में बैक्टीरिया हमारे अच्छे होते हैं, लैक्टोबैसिलस जो बैक्टीरिया दही में पाया जाता है, आप सोचिए अच्छे बैक्टीरिया में है लेकिन उसको भी ये निपटा दे रहा है। जी मिचलाना, पेट दर्द, डायरिया की शिकायत होना, महिलाओं के अंदर वेजाइनल प्रॉब्लम होना, किडनी खराब होना, एलर्जी जैसे मुंह में चकत्ते पड़ना, जीभ पर सफेद चकत्ते पड़ना, दिमागी उलझन होना, डिप्रेशन, डाइजेशन, घबराहट, हार्ट अटैक, हड्डियां कमजोर होना, ये सब इस तरह की बीमारियां हैं। एंटीबायोटिक की वजह से शरीर पर लाल चकत्ते पड़ना, खुजली होना, बहुत ज्यादा लालिमा शरीर पर आना, स्वेलिंग आना, छाती गले में जकड़न होना, मुंह में छाले होना, सांस में दिक्कत लेना, बात लेने पर सांस लेना, ये सब एंटीबायोटिक से होने वाली परेशानियां हैं। तो इसलिए इन सब के लिए सतर्क रहें, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने साफ साफ लिखा है, do not consume antibiotic until prescribed by the registered medical practitioner. एक दो झोला छाप डॉक्टरों से दवाइयां ना लें। इस स्थिति में आपसे गुजारिश है कि यदि आप कहीं से दवा ले रहे हैं, जिसने इतनी मेहनत करके पढ़ाई की है, उसने अपनी नौकरी डॉक्टर की पाई है, उनसे जाकर दवाइयां लें, उनके रिकमेंडेशन पर दवाइयां लें और उनसे पूछें कि अगर आपने हमें कोई एंटीबैक्टीरिया या फिर एंटी कोई दवा लिखी है, एंटीबायोटिक लिखा है, या एंटीवायरल लिखा है, एंटीफंगल लिखा है, तो बताइए कि ये क्यों लिखा है, कहां से पता चला आपको कि ये मेरे वायरस के कारण हुआ है, क्या आपने लैब टेस्टिंग कराई है मेरी, या फिर आपको किस तरह से ये लग रहा है, कृपया करके मेंशन कर दीजिए सो that मैं इसे ध्यान रख पाऊंगा, है ना। तो ये सब आपके सहयोग से और डॉक्टर्स के सहयोग से ही हो पाएगा। जो भी हमारे डॉक्टर साथी या डॉक्टर हमारे जो सुन रहे हैं वो भी कृपया इस बात का ध्यान दें कि निश्चित ही जो मरीज आपके सामने आता है वो इतना ज्ञानी नहीं है जितना ज्ञान आपको है। ऐसी स्थिति में उनकी सहायता भी आप करें तो आपकी तरफ से ये बहुत बड़ी चैरिटी होगी। उन्हें बताएं कि आपको यह बीमारी कैसे हुई है, ठीक है। फिलहाल के लिए उम्मीद है कि आपको सरकार की बातें भी समझ में आ जाएंगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आए तो जरूर कमेंट बॉक्स में हमें बताइए, साथियों से साझा करिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और हाँ, यदि आपका कोई भी साथी फाउंडेशन तैयार करना चाहता है हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी का बिल्कुल बेसिक्स से, तो उनके लिए मेरे रुद्र जीएस फाउंडेशन बैच में एडमिशन ओपन है। फिलहाल फीस वन ट्रिपल नाइन है और कल से यह फीस थ्री थाउजेंड अप्लाई हो जाएगी। Thank you so much.